सभी को नमस्कार। heritage के वेट प्लस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे Azolla का खेती कैसे करें। Azolla एक हरा फर्न का पौधा होता है। Azolla का पाउडर आराम से पच जाता है और शरीर के लिए पुष्टिकारक होता है। Azolla को एक पोषक खाने के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। डेली Azolla के प्रयोग से क्या फ़ायदे होते हैं? एक जानवर को डेढ़ से दो किलोग्राम Azolla खिलाने से पंद्रह से बीस प्रतिशत दूध की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। Azolla के डेली प्रयोग से हम पंद्रह से बीस प्रतिशत दाने के खर्च को कम कर सकते हैं और फैट प्रतिशत और SNF के प्रतिशत को भी बढ़ा सकते हैं, जिससे कि हम एक लीटर दूध के ऊपर डेढ़ रुपये तक की एक्स्ट्रा कमाई कर सकते हैं। दाने की जगह Azolla का प्रयोग करके हम कम दाम में ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। दाने का खर्च हम कम कर सकते हैं Azolla का प्रयोग करके, जो कि ज़्यादा पुष्टिकारक होता है। हम इसका प्रयोग ground nut cake और cotton seed cake की जगह जानवर को खाने के लिए दे सकते हैं। Azolla का खेती कैसे करें? रोज़ चार किलोग्राम Azolla उगाने के लिए सवा दो मीटर लंबा और डेढ़ मीटर चौड़ा तीन टैंक तैयार कर लेते हैं। ज़मीन पर से सभी घास और खरपतवार निकाल देते हैं और ज़मीन को समतल बना लेते हैं। फिर 10 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले ईंट से सवा दो मीटर लंबा और डेढ़ मीटर चौड़ा टैंक तैयार कर लेते हैं। तैयार किए गए टैंक में प्लास्टिक की बोरी डाल देते हैं ताकि किसी पेड़ पौधे का जड़ टैंक के अंदर ना आ सके। और फिर इसके ऊपर तालपत्री डाल देते हैं और देख लेते हैं कि तालपत्री ईंट के किनारे तक पहुंच जाए। तालपत्री की गहराई 10 सेंटीमीटर होनी चाहिए। इसके बाद 30 से 35 किलोग्राम मिट्टी लें और तालपत्री के ऊपर एक समान रूप से डाल दें। इसके बाद में दो से पाँच दिन पुराना गाय का गोबर लें, चार से पाँच किलो, और इसको पाँच से बीस लीटर पानी में मिलाकर एक पेस्ट के जैसा तैयार कर लें। फिर इसमें 40 ग्राम मिनरल मिक्सचर मिलाएं। फिर इसको टैंक के अंदर मिट्टी के ऊपर डाल दें और बाद में सात से दस सेंटीमीटर की ऊंचाई तक पानी भर दें। इसके बाद में एक से डेढ़ किलो ताज़ा मदर कल्चर Azolla लें और एक समान रूप से टैंक में इसका छिड़काव कर दें और फिर इसके बाद ताज़ा पानी Azolla के पौधे के ऊपर छिड़क दें ताकि Azolla का पौधा सीधा खड़ा रह सके। एक हफ्ते के अंदर Azolla तेज़ी से बढ़ जाता है और पूरे गड्ढे को सात से दस दिन में घेर लेता है। एक किलोग्राम Azolla से आठ से दस किलोग्राम Azolla पैदा कर सकते हैं। Azolla रोज़ प्रयोग कर सकते हैं सातवें दिन से। इसके बाद हफ्ते में एक बार एक किलोग्राम गाय का गोबर लें और बीस ग्राम मिनरल मिक्सचर लें। पाँच लीटर पानी में इसको मिला करके Azolla के टैंक में डाल दें। Azolla को पैदा करने में क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए? Azolla उस जगह के लिए अच्छा नहीं होता है जहां डायरेक्ट सूर्य की किरणें पड़ती हैं और ज़्यादा छाया होती है। अगर किसी पेड़ का पत्ती Azolla के टैंक में गिर जाता है तो Azolla के लिए ख़तरनाक होता है, इसलिए जहां पत्तियां गिरती हैं वहां Azolla का टैंक सूटेबल नहीं होता है। पानी का लेवल पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए और टैंक कोने से एक समान रूप में दिखाई देना चाहिए। न्यूट्रिएंट की कमी को ध्यान में रखें और ज़रूरत पड़े तो कीटनाशक का प्रयोग करें। एक चौथाई पानी हर दस दिन में एक बार निकाल दें और ताज़ा पानी फिर से टैंक में भर दें। ख़राब Azolla को पूरी तरीके से निकाल दें और ताज़ा Azolla फिर से उसकी जगह पर डाल दें। फंगस लगे Azolla को निकाल दें टैंक से और कहीं दूर ले जा कर के इसको गड्ढा बना करके गाड़ दें। Azolla जानवर को कैसे खिलाएं? Azolla का इकट्ठा करके छन्नी वाले ट्रे में रख दीजिए और फिर ट्रे को आधे पानी भरे बाल्टी के ऊपर रख दें। इसके ऊपर से साफ पानी डालें जिससे कि गोबर का दुर्गंध चला जाए। छोटा Azolla छन्नी के छेद से बाल्टी में चला जाता है, उसको पानी सहित Azolla के टैंक में वापस डाल दें ताकि वह फिर से बड़ा हो जाए। Azolla बहुत फ़ायदेमंद होता है। किसान को इसको एक एक के रेशियो में जानवर के खाने में इसको मिक्स करके देना चाहिए। Azolla एक बहुत फ़ायदेमंद है, किसान को इसको एक एक के रेशियो में जानवर को खाने में इसको मिलाकर देना चाहिए। ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।